हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस YouTube channel logical riddles में। तो दोस्तों आज हम आपके लिए सीआईडी का कुछ मजेदार और जासूसी पहेलियां लेकर आए हैं। तो दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ हमारे चैनल को जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को भी लाइक कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों, बिना देर किए वीडियो फटाफट स्टार्ट करते हैं। एक बार अभिजीत सर जंगल जाने का प्लान बनाते हैं, तभी वो अपने कार से जंगल जाने के लिए निकल जाते हैं। तभी रास्ते में उनकी कार का पेट्रोल खत्म हो जाता है और उनकी कार बीच रास्ते में रुक जाती है। फिर अभिजीत सर उस कार से बाहर उतरते हैं और पैदल ही आगे बढ़ जाते हैं। तभी अभिजीत सर को आगे जाते ही दो रास्ते मिलते हैं। अभिजीत सर इन दोनों रास्तों को देखकर समझ नहीं पाते हैं कि किस रास्ते से आगे बढ़ा जाए। तो दोस्तों क्या आप अभिजीत सर का हेल्प कर सकते हैं? क्या आप बता सकते हैं कि अभिजीत सर को इन दोनों रास्ते में से कौन से रास्ते से जाना चाहिए? अच्छे से देखिए और मुझे अपना आंसर हम कमेंट कीजिए। तो चलिए दोस्तों, अब आपका टाइम शुरू होता है अब। तो दोस्तों क्या आपने इसका आंसर ढूंढ लिया है? तो चलिए दोस्तों इसका फटाफट से आंसर देख लेते हैं। दोस्तों अभिजीत सर को इन दोनों रास्ते में से पहले वाले रास्ते से जाना चाहिए, क्योंकि दोस्तों आप दूसरे वाले रास्ते को देखेंगे तो दूसरे वाले रास्ते से जंगली जानवर गए हैं, क्योंकि उनका वहां पर जाने का पैर का निशान है, इसलिए दूसरे रास्ते से खतरा हो सकता है। और आप पहले रास्ते को देखेंगे तो पहले रास्ते में इंसान गए हैं, क्योंकि उनका वहां पर जाने का पैर का निशान है, इसलिए मुझे लगता है कि अभिजीत सर को पहले वाले रास्ते से जाना चाहिए। तभी अभिजीत सर पहले वाले रास्ते से निकल जाते हैं। तभी अभिजीत सर को आगे जाते ही एक वैम्पायर मिलता है। तभी वो वैम्पायर अभिजीत सर से बोलता है, आप यहाँ से आगे नहीं जा सकते हैं, अगर आप मेरा एक पहेली का जवाब देंगे तभी मैं आपको यहाँ से जाने दूंगा, वरना अगर आप वह पहेली का आंसर नहीं दे पाए तो मैं आपको एक कमरे में कैद कर दूंगा। तभी फिर अभिजीत सर बोलते हैं, ठीक है अपना पहेली पूछो। तो फिर वैम्पायर बोलता है, अब आपके सामने एक पिक्चर है, यह पिक्चर पुराने जमाने का राजा महाराजाओं का जमाने का है। आप इस पिक्चर को अच्छे से देखिए और इस पिक्चर को देखकर बताइए कि इस पिक्चर में क्या गलत हो रहा है। तो दोस्तों क्या आप अभिजीत सर का हेल्प कर सकते हैं? क्या आप बता सकते हैं कि इस पिक्चर में क्या गलत हो रहा है? अच्छे से देखिए और मुझे अपना आंसर हम कमेंट कीजिए। तो चलिए दोस्तों अब आपका टाइम शुरू होता है अब।
तो दोस्तों क्या आपने इसका आंसर ढूंढ लिया है? तो चलिए दोस्तों इसका फटाफट से आंसर देख लेते हैं। दोस्तों आप इस पिक्चर को अच्छे से देखेंगे तो दोस्तों इस पिक्चर में बिजली का पोल्स लगा हुआ है और दोस्तों पुराने जमाने में तो बिजली था ही नहीं, फिर यहाँ पर बिजली का पोल कैसे लग सकता है? इसका मतलब इस पिक्चर में यही गलत है। तो दोस्तों क्या आपने इसका आंसर ढूंढ लिया था? मुझे कमेंट में जरूर बताइएगा। तभी अभिजीत सर इस पहेली का आंसर नहीं दे पाते हैं तो वैम्पायर अभिजीत सर को एक कमरे में बंद कर देता है और उस कमरे से बाहर निकलने के लिए 3 दरवाजे हैं। लेकिन दोस्तों तीनों दरवाजे में कोई ना कोई खतरा है। पहले दरवाजे में तो एक खतरनाक मम्मी है, अगर अभिजीत सर पहले दरवाजे से जाएंगे तो वह मम्मी अभिजीत सर को खा सकती है। और दूसरे दरवाजे में एक खतरनाक डेविल है, वह अभिजीत सर को मार सकता है। और तीसरे दरवाजे में एक डेंजरस जंगली कुत्ता है, अगर अभिजीत सर तीसरे दरवाजे से जाएंगे तो वो कुत्ता अभिजीत सर को काट सकता है। तो दोस्तों क्या आप अभिजीत सर का हेल्प कर सकते हैं? क्या आप इस रूम को देखकर बता सकते हैं अभिजीत सर को इन तीनों दरवाजे में से कौन से दरवाजे से बाहर निकलना चाहिए? अच्छे से देखिए और मुझे अपना आंसर हम कमेंट कीजिए। तो चलिए दोस्तों अब आपका टाइम शुरू होता है अब। तो दोस्तों क्या आपने इसका आंसर ढूंढ लिया है? तो चलिए दोस्तों इसका फटाफट से आंसर देख लेते हैं। दोस्तों आप इस रूम में अच्छे से देखेंगे तो नीचे कुछ कचरा है और उस कचरे में अच्छे से देखेंगे तो एक गन पड़ा हुआ है। अभिजीत सर वो गन लेंगे और जंगली कुत्ता को मार देंगे, जिससे जंगली कुत्ता मर जाएगा और अभिजीत सर तीसरे दरवाजे से आसानी से बाहर निकल जाएंगे। तो दोस्तों इतनी मस्त पहेली के लिए वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिए। तो चलिए दोस्तों अब अगली पहेली देखते हैं। तो दोस्तों अब आपके सामने एक पिक्चर है, आप इस पिक्चर को अच्छे से देखिए और इस पिक्चर में daya सर और अभिजीत सर पंजे लड़ाने का प्रतियोगिता कर रहे हैं। तो दोस्तों क्या आप इन दोनों को देखकर बता सकते हैं कि इन दोनों में से कौन जीतेगा? अच्छे से देखिए और मुझे अपना आंसर हम कमेंट कीजिए। तो चलिए दोस्तों अब आपका टाइम शुरू होता है अब। तो दोस्तों क्या आपने इसका आंसर ढूंढ लिया है? तो चलिए दोस्तों इसका फटाफट से आंसर देख लेते हैं। दोस्तों मुझे लगता है कि यह प्रतियोगिता daya सर जीतेंगे, क्योंकि दोस्तों आपको तो पता ही होगा कि daya सर अभिजीत सर से बहुत ताकतवर है, इसलिए मुझे लगता है कि Daya sir Abhijeet sir को हरा सकते हैं। तो दोस्तों इसमें आपका क्या आंसर है, आप अपना आंसर हमको कमेंट कीजिए। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको यह हमारी वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक कीजिए, हमारे चैनल logical riddles को सब्सक्राइब कीजिए।